हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Onlinejobspots पे। Onlinejobspots आज आपके लिए लाया है Axis bank में जॉब। Axis bank में बहुत सारी पोजीशन पर जॉब निकली हैं, तो आइए चलते हैं Axis bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर और देखते हैं जॉब्स। तो दोस्तों, हम Axis bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं Axis bank में जॉब। Axis bank में जॉब देखने के लिए ये आपको ऑप्शन दे रखा है एक्सप्लोर अपॉर्चुनिटी का, इस पर क्लिक करेंगे, नया पेज लोड होगा, थोड़ी देर वेट करेंगे। आप देख सकते हैं आपके सामने नया पेज खुल चुका है। ऊपर आपको सर्च बार दे रखा है, यहाँ पर अपना जॉब का कीवर्ड डालकर आप जॉब सर्च कर सकते हैं, वरना नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सारी पोजीशन पर जॉब दे रखी हैं। ये अलग-अलग लोकेशन पर और अलग-अलग पोजीशन पर जॉब दे रखी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वर्क फ्रॉम होम की भी जॉब दे रखी है आपको। देख सकते हैं आप कितनी सारी पोजीशन पर यहाँ पर जॉब दे रखी हैं। अभी मैं आपको एक जॉब के लिए अप्लाई करके भी दिखाऊंगा। पहले आप देख लीजिए यहाँ पर कितनी सारी पोजीशन पर जॉब दे रखी हैं, देख सकते हैं आप। मैं आपको एक जॉब के लिए अप्लाई करके दिखाता हूँ। मान लीजिए आपको ह्यूमन रिसोर्सेज एचआर की जॉब चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे, नया पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं आपके सामने ह्यूमन रिसोर्सेज एचआर की जॉब खुल चुकी है। इसमें जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो आप देख सकते हैं, वन ईयर से फिफ्टीन ईयर का मांगा गया है। वन पोजीशन पर ये ओपनिंग निकली है। नीचे आप देख सकते हैं इसका जॉब डिस्क्रिप्शन दे रखा है। जॉब डिस्क्रिप्शन को अच्छी तरीके से पढ़ें जिससे आप समझ सकें कि आपको इस जॉब में क्या रोल करना है। देख सकते हैं आप इसका जॉब डिस्क्रिप्शन।
इस जॉब को अप्लाई करने के लिए ये सबमिट प्रोफाइल का ऑप्शन दे रखा है, इस पर क्लिक करेंगे। नया पेज लोड होगा। आप देख सकते हैं सबमिट प्रोफाइल का ऑप्शन खुल चुका है। आपके सामने एक फॉर्म आ चुका है, इस फॉर्म को फिल करना है, फिर आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको ये फॉर्म फिल करना बताता हूँ। सबसे पहले अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, फिर मिडिल नेम डालेंगे, फिर लास्ट नेम डालेंगे, उसके बाद अपना ईमेल एड्रेस डालेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे अपना, उसके बाद आपको अपना पिन कोड डालना है। ये जो आपको डिटेल भरनी है ये अपने आधार कार्ड से मैच करके भरनी है, बिल्कुल सही। उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, इन क्वेश्चन का येस और नो में आंसर देना है। अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद resume upload करेंगे। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करके सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करके आपका ये फॉर्म फिल हो जाएगा। फिर आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। मैं इस फॉर्म को फिल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। आप इस फॉर्म को फिल करें और जॉब के लिए अप्लाई करें। अगर आपको जॉब अप्लाई करने में या फिर ये फॉर्म फिल करने में कोई दिक्कत आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आप आसानी से इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसी जॉब के लिए। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.